Hello, good morning student, welcome back to e classes. देखिए बच्चों, इस वीडियो में हम आपका हिंदी पाठ्य पुस्तक का टेन लेसन मेट्रो की कहानी, मेट्रो की जबानी ये कंटिन्यू करेंगे। पिछले वीडियो में हमने इस पाठ के दो पेजों की रीडिंग कर लिए थे। अब देखिए थर्ड पेज कहाँ तक रीडिंग कर लिए थे, ताकि आप बेफिक्र होकर यात्रा कर सके। हर स्टेशन पर छपे हुए रूट मैप उपलब्ध है। फिर भी यदि कोई जानकारी आपको चाहिए या कोई परेशानी हो तो आपकी सेवा के लिए हर स्टेशन पर ग्राहक सेवा केंद्र है। हर स्टेशन पर प्राथमिक चिकित्सा का प्रबंध है। विकलांगों को गाड़ी के अंदर तक छोड़ने के लिए व्हील चेयर यानी पहिएदार कुर्सियाँ की व्यवस्था है। आपको भूख सताए तो स्टेशन पर ही पेट पूजा का प्रबंध है, लेकिन कृपया मुझे गंदा मत करना। खाने के बाद ही मेरे पास आना। सफ़र के दौरान अगर रुपयों की आवश्यकता हो तो लगभग हर स्टेशन पर बैंकों की एटीएम मशीनें उपलब्ध है, उनका सदुपयोग करें। पटेल चौक मेट्रो स्टेशन पर मेट्रो रेल का संग्रहालय भी है, जिसे ज़रूर देखना चाहिए। तब पता लगेगा कि दिल्ली में मेट्रो रेल चलाने के लिए कैसी कैसी बाधाएँ पार करनी पड़ी। अब आप प्लेटफार्म पर पहुंचिए। आने वाली गाड़ी कितने मिनट बाद आएगी और कहाँ जाएगी, यह सब आप सूचना पट को देखकर जान जाएंगे। आपको पीली रेखा के बाहर ही खड़े रहना है। मेरे आते ही ऑटोमेटिक दरवाजे खुल जा सिम सिम की तरह खुलेंगे और बंद होंगे। आप बस आराम से सवार हो जाइए। महिलाओं के लिए गाड़ी के जाने की दिशा में पहला डिब्बा आरक्षित है। अन्य डिब्बों में भी कुछ सीटें महिलाओं, बुजुर्गों एवं विकलांगों के लिए आरक्षित है। हर डिब्बे में भरपूर रोशनी, साफ सफाई है। जिस स्टेशन पर गाड़ी पहुंचती है उसके नाम की उद्घोषणा पहले ही कर दी जाती है। संकट की स्थिति में चालक से सीधे बात की जा सकती है। इतनी सुविधा होने के उपरांत भी कई बार मुझे दुख होता है कि कुछ लोग नियमों का पालन नहीं करते। कुछ युवा फर्श पर बैठ जाते हैं, संगीत बजाते हैं, नाचते गाते हैं। कभी कभी लिफ्टों में भी दौड़ कर चढ़ जाते हैं, जिससे कमज़ोर एवं वृद्ध लोग चढ़ नहीं पाते। चढ़ते या उतरते समय धक्का मुक्की भी करते हैं। इन बुराइयों को आप जैसे पढ़े लिखे उत्साही बच्चे ही समाप्त कर सकते हैं। बावजूद इन सब के मैं दिल्ली की शान तो हूँ ही, तो आइए मेरी सवारी कीजिए। आपको घूमने से खुशी मिलेगी और मुझे घुमाने से। तो देखिए बच्चों, इस पाठ की रीडिंग हो गई है। इसके बाद इस पाठ में कुछ कठिन शब्दार्थ दिए हैं, इन शब्दार्थ को समझिए और उसको आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। तो देखिए बच्चों, क्या है धार फर्स्ट दिया है धार्मिक स्थल का मतलब होता होता है पूजा पाठ करने की जगह। सफ़र का मतलब होता है यात्रा। वातानुकूलित का मतलब होता है यंत्र की सहायता से ठंडा रखने वाला। इसके बाद है स्वचालित, अपने आप चलने वाली। निकास का मतलब होता है बाहर निकलना। उपलब्ध यानी प्राप्त। विकलांग का मतलब जिसके शरीर का कोई अंग ठीक से काम न करता हो, उसको हैंडीकैप्ड कहते हैं कि नहीं। सदुपयोग यानी अच्छा इस्तेमाल। संग्रहालय यानी विशेष वस्तुओं को संग्रह करके रखने का स्थान। सूचना पट यानी जिस पर सूचनाएं लिखी होती है। इसके बाद है उद्घोषणा यानी सूचित करना। संकट का मतलब होता है विपत्ति या मुसीबत। इसके बाद है उपरांत भी, यानी उपरांत का मतलब होता है बावजूद। तो देखिए बच्चों, ये पाठ हमको क्यों दिया गया, इसका क्या उद्देश्य है, रीडिंग करने के बाद आपको समझ में आया होगा कि बच्चों को विज्ञान के चमत्कारों से अवगत कराना है, विज्ञान के क्षेत्र में भारत की उपलब्धियों को सामने रखना है और यह भी बताना है कि यदि मनुष्य ठान ले तो हर कार्य संभव हो जाता है। संसार में ऐसा कोई भी कार्य नहीं है जो नहीं कर सकते। तो देखिए बच्चों, इस पाठ के बारे में हम समझेंगे कि ये पाठ हमें क्या क्यों दिया है। इस पाठ में मेट्रो ने अपनी सफलता की कहानी स्वयं।